वेब आप्टिक्स की आज हमनों सुरुवात करते हैं एक बार नोट से हमनों देखते हैं तरंग प्रकास की तो वेब आप्टिक्स दो सब्दो से मिलके बना है एक तो वेब और दूसरा आप्टिक्स बात की जाएं वेब के बारे में तो वेब का क्या मतलब होता है तरंग प्रकास का अध्यन तो इसका क्या मतलब हुआ तो मतलब यह हुआ प्रकास का तरंगो की रूप में अध्यनी क्या का लाता है वेब आप्टिक्स या प्रकास की का लाता है ठीक है यानि जब बात करते हैं प्रकास की के बारे में तो प्रकास की क्या है प्रकास की मतलब है प्रकास का तरंगो के रूप में अध्यन ठीक है अब इसमें हम लोग सुरुआत कैसे करेंगे तो सबसे पहले तो हम लोग जानेंगे प्रकास की क्या होता है आप्टिक्स क्या होता है तो आप्टिक्स क्या है बहुतिक विग्यान की वह साखा जो क्या करता हो जिसके अंतरगत हम लोग प्रकास के गुड़ो का अध्यन करते है वो क्या करता है प्रकास की क्या है तो बहुतिक विग्यान की वह साखा जिसके अंतरगत हम लोग प्रकास के गुड़ो का अध्यन करते है उससे हम लोग प्रकास की कहता है आप्टिक्स कहता है यानि कि आप्टिक्स इस डैट ब्रांच आप फिजिक्स इन विच वी इस्टडी एबाउट दा लाइट एंड प अप्रकास केजिक्स को अब बात करते हैं इसमें आप्टिक्स के कितने प्रकार होते हैं काइंस ऑफ अप्रकास के बारे में बात कि जाए तो प्रकास के जनरली हमदों दो भागों में अध्यान करते हैं, वन्हें प्रतास की अध्यान को कैसे कैसे अंदो कर सकते हैं, दो पार्ट में कर सकते हैं, पहला रेज आप्टिक्स बोलते हैं उसको, दूसरा वेब आप्टिक्स बोलते हैं, रेज आप्टिक्स को और भी क्या बोलते हैं, जियो मेट्रिकल क्या बोलते हैं Geometrical Optics Wave Optics को और क्या बोलते हैं Wave Optics को बोलते हैं Physical Optics क्या है कि जो कीरड प्रकास की है इस कीरड प्रकास की को हम लो क्या बोलते हैं जयामिती प्रकास की बोलते हैं और इस तरंग प्रकास की को हम लो क्या बोलते हैं भातिकी प्रकास की बोलते हैं तो इस प्रकार हम लोग Optics को दो भागों में पढ़ते हैं Optics is of two types First Rage Optics and Second Wave Optics अब बात करते हैं हम लो लाइट के बारे में लाइट क्या है तो लाइट के बारे में बात करें तो लाइट is a energy प्रकास क्या है प्रकास एक उर्जा है जो क्या करता है विद्दु चुम्बकी तरंगों के रूप में चलता है क्यानि यहां से हम लोग जान सकते है कि light क्या है light एक टाइप का energy है और यह energy किस रूप में चलता है तो electromagnetic wave के रूप में किस रूप में चलता है electromagnetic wave के रूप में यह light चलता है ठीक है तो प्रकास एक और्जा है जो कि विद्दु चुम्प की तरंगों के रूप में चलता है लाइट इजे एनर्जी विश्ट्रेवल इन दा फॉर्म आफ विश्ट्रेवल इन दा फॉर्म आफ इलेक्ट्रो मेगनेटिक वेब्स टिक है तो प्रकास एक विद्धु चुम्ब की तरंग है जो किस रूप में चलता है जो चलता है विद्धु चुम्ब की तरंग है अब बात करते हैं जो हमें दिखाई देता है वो कितना होता है तो वो होता है 4000 एंग्स्राम से लेकर करके जानते हैं लगवग इसी के रेंज में वाइलेट प्रकास होता है लगवग इसके रेंज में रेड प्रकास होता है तो दो टाइप के लाइट्स होते हैं एक वाइलेट और ये रेड टाइप बनाई तो इस प्रकास से हम दो जान सकते हैं कि प्रकास जो हमें दिखाई देता है वो किस रूप में होता है वो होता है विजिवल रेंज के रिटमेटिक है और वो उस विजिवल रेंज की जितने भी लाइट आएंगे उसकी वेवलेंथ होजी तरंग दैद होगी 409 मेटर ठीक है 409 मेटर से 709 मेटर तो अब बात करते हैं नेचर आफ लाइट के बारे में प्रकास की प्रकृत के बारे में तो प्रकास को अलग-अलग लोग अलग-अलग रूप में मानते हैं जैसे न्यूटन न्यूटन प्रकास को क्या मानते हैं कॉर्पोसल्स मांगते हैं ठीक है यानि न्यूटन प्रकास को कडिका के रूप में मानते हैं इसलिए न्यूटन ने जो सिध्धान्त दिया है उसे बोलते हैं न्यूटन स्कार्पास्ट लर्ट दिया है न्यूटन ने जो सिध्धान्त को दिया है उस सिध्धान्त का नाम है न्यूटन का कड़िका सिध्धान्त देगा तो नीटन के कड़िका सिध्धांत में क्या क्या है तो पहला उनके कड़िका सिध्धांत में ये है प्रत्य प्रकास रोत से असंग के हलके और सुच में कर निकलते रहते हैं ठीक है एवरी लाइट सोर्स इमिट्स इंफनाइट नंबर आफ माइक्रो पाइटकेस इस नोन एज कारपसल्स उन्हें कड़िकाय करते हैं दूसरा क्या एजम्शन है प्रकास के स्वोत से ये कड़िकाय निकलकर सभी दिसाओं में सरल रेखा में जाते हैं दूसरा क्या बोलता है जब भी ये कड़िकाय हमारे आख के रेटीना पर पड़ती है तो हमें वस्त दिखाई पड़ती है जब ये कड़िकाय हमारे आख के दिखाई पड़ती है तब ही हमें पोई वस्त दिखाई देती है और क्या करता है तो बिभिन रंग के प्रकास की कड़िकाय बिभिन नाकार की होती है आल दे वेवस है डिफ्रेंट कर्पोसल्स ठीक है तो हर क्रकार के रंग के कड़िकायों की अलग अलग आकार होती है ठीक है फिर बात करते हैं इसके आमाननेता के कारण लिम्टेशन्स आफ दिस थिएरी तो न्यूटन की कारपसल्स थिएरी की क्या क्या लिम्टेशन थे तो पहला प्रकास का सघन माद्य में वेग अधिक होना चाहिए प्रकास का सघन माद्य में वेग अधिक होना चाहिए लेकिन वास्तों में प्रकास वैक्यूम में तेज चलता है नो कि सघन मानते हैं और क्या प्रकास का वेग प्रकास के सुरोत पर निर्वर करना चाहिए लेकिन प्रकास का वेग प्रकास के सुरोत पर निर्वर नहीं करता है और क्या इसने नहीं बता पाया तो यह सिद्धान्त प्रकास के विवरतन और प्रकास के व्यतिकरण की व्याख्या नहीं कर पाया यानि कि डिफ्रेक्शन और इंटर्फरेंस आफ लाइट के बारे में यह नहीं बता पाया फिर बात करते हैं हाईजन के तरंग सिध्धान के बारे में तो हाईजन स्वेब थियरी का है हाईजन ने 1678 में थियरी दिया उन्हों बताया कि प्रकास तरंग के रूप में चलता है और ये तरंग के प्रकास रोज से निकलते सभी दिसाओं में चलती है तो हाईजिन ने बताया कि कोई भी लाइट सोर्स है उससे लाइट सारे डारेक्षन में वेव के रूप में ऐसे चलता है वेव के रूप में वो सारे दिसाओं में चलता है ठीक है और उनका वेग प्रकास के वेग के समानी होता है यानि इन पार्टिक्ल्स की वेलासिटी भी इन्टु टेंटु पावर एट मीटर पर सेकेंड होती है ठीक है तो यह तो न्यूटन ने हाईजन ने बताया ठीक है इसके भी अमान निता की कारड़ होती है इसके किया क्या अमान नतय कारड़ ह gon get तो हाईजन के अंसाप्रकास तरंग किसी न किसी माध्यम में गतिड़ती है जो की वेव गव को चलने के लिए माध्यम की आ सकता होती है लेकिन क्यों हमें देखने को यह मिला वेव कैसे शूर्य से पृत्वी तक आ जा रहा है। क्योंकि सोर्य से पृत्वी के बीच में बीच में ऐसे बहुत सारे इस पेस हैं जहां पर वैक्यूम भी है ठीक है उस उसमें कोई माधह नहीं है तो वहां से कैसे तरंग के रूप में चलाया तो उसके थाईजिन ने बताया कि ये क्या है ये प्रकास एक इथर माध्यम से होके आया है यानि कि जहां पर सुझे और फृत्वी के बीच में कुछ भी नहीं है वहां पर एक माध्यम है उस माध्यम का नाम है इथर तो उन्होंने बताया इसे इथर माध्यम से होकर के प्रकास तरंगे आई है इसके भी अमानिता की कुछ कारण थे क्या तो इनकी अन्सा प्रकास तरंग किसी ने किसी माध्यम में गति करता है लेकिन माध्यम में गति करने से भी ये कैसे सुर्षे और प्रित्वी के बीच में आजा ठीका लेकिर प्रकाश्त रंग जो होती है न वो बिना माध्यम में भी गति कर सकती है जरुरी नहीं है कि आप इंधन वो उसके बीच में इधर मीडियम लेकि आठीक कैं यदि इधर मीडियम आप प्रोडूर्ट्स नहीं की होता न फिर भी करता है इन्होंने दो बताया था इनका इथर माध्यम जो था न वह बहुत भी लाजिकल था क्या है और इन्होंने जो बताया था इथर माध्यम उसका घ्ना तो माना था कि बहुत माज्यम कंग के रिखती ही कम और उसकी प्रतियास्ता बहुत अजेक्विक्ता में इसा कोई माध्यम ही नहीं फिर आया Maxwell का विद्द चुमकी सिधान Maxwell के विद्द चुमकी सिधान में क्या था तो इन्होंने माना कि जो प्रकास है वो electromagnetic wave के रूप में चलता है कैसे बता है इन्होंने magnetic field को oscillate कराया ठीक है उसमें electric circuit उसमें electric current भी पास करवाया तो उससे कुछ wave निकले उन्हें wave की जो speed देखे न वो भी speed of light के ही बराबर थे ठीक है उसकी भी speed light के speed के बराबर थे तो वहाँ पे इसनों ने मांग दिया कि जो प्रकास है वो प्रकास किस रूप में चलता है electromagnetic wave के रूप में चलता है बाद में hertz ने भी इसको प्रूप कर दिया और विकर्ज़र साइंटिस्टों ने इसको प्रूप कर दिया इसके ओमानेता के क्या कारण थे तो Maxwell का जो विद्धु चुम्म की प्रभाव है इसके ओमानेता के कारण ये है कि यह photo electric effect को नहीं define कर पाया रहाता तो photo electric effect को नहीं define कर पाया और किसको रमन इफेक्ट को नहीं define कर पाया था और crompton effect को भी ये define नहीं कर पाया था तो इस प्रकार हम लोग दोखे कि Maxwell का भी theory imperfect होगे इसके बाद आया plank का quantum theory प्लांक ने अपने quantum theory में क्या बताया तो प्लांक ने बताया कि जो भी प्रकास की उर्जा है ना वो लगातार नौब चल करके छोटे छोटे उर्जा के packet के रूप में चलते हैं जिने प्लांक प्लांक ने बताया इसलिए इसके नाम पे ही इसके constant का विनाम रखा गया plank constant टीक है तो इसे इन्हों ने यही बताया कि प्रकास क्या कैसे चलती है प्रकास छोटे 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 एनर्जी के packets के रूप में चलती है जिसे हम जो photon काता है ठीक है तो इस प्रकार हम लोगा ने यसारत यरिस प्लेलिया कि अर fre्वेशशब करेंड़ा लो झालती है जा रव sean स्हा टोटेश वादिस का लाय médico जारीशन्हाय टीक है ओ्रकास करेंटITA का दोटेंटर, शोटेंटर, टेंटर, बचने बताएंधेयाय पय'll जे आगे यहींता है, फ्रॉब